हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चाय के साथ के लिए एकदम क्रिस्पी Snacks, क्या ही परतों वाली Mathri या कह लीजिए Tikona Mathri. इस तरह की Mathri ज़्यादातर आप मार्केट से ही लाना पसंद करते हैं, लेकिन आज हम इसे घर पर ही बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले Mathri के लिए मैदा का डो बनाएंगे,
जिसके लिए यहाँ मैंने एक बड़ा कप मैदा लिया है जो वेट में करीब 300 ग्राम है। आधा छोटा कप मैंने ऑयल लिया है। ऑयल आप जो भी खाते हो वो ले सकते हैं। आधी चम्मच Ajwain ली है और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है। पानी आवश्यकता अनुसार ऐड करेंगे हम। यहाँ मैंने एक परात ली है मैदा मांडने के लिए। इसमें सबसे पहले हम डालेंगे मैदा। मैदा में एक गोल करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम Ajwain. Ajwain थोड़ी सी हाथ में लेके हमें क्रश करके डालनी है, जिससे इसका टेस्ट और अच्छा आ जाए। फिर हम ऐड करेंगे नमक। अब हम ऐड करेंगे ऑयल। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे।
Mathri की मैदा यहाँ हमने टाइट कर कर मांड ली है।
अब इसको हम 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे, जिससे हमारा डो और भी स्मूथ हो जाए।
मैदा को रखे हुए हमें 20 मिनट हो चुके हैं। अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि हमारा डो स्मूथ हुआ या नहीं। अब इसमें हल्का सा घी का हाथ लगाएंगे और इसे अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। डो हमारा परफेक्ट हो गया है। सबसे पहले यहाँ हमने एक लोई ली है, इसको हम पतला करके बेल लेंगे। Tikona Mathri बनाने के लिए हमें बिल्कुल पतला बेलना है। Tikona Mathri दो तरीके से बनाई जाती हैं। इस प्रकार इसको पतला करके बेल लेंगे। अब बीच में से कट लगाएंगे। यहाँ हमारी एक लोई में दो मठरियाँ तैयार हो जाएंगी। अब इसमें हम काली मिर्च लगाएंगे। काली मिर्च आप एक, दो या तीन कितनी भी लगा सकते हैं। यहाँ मैंने सुंदरता के लिए तीन काली मिर्च लगाई हैं। अब इसको बेलन की सहायता से प्रेस कर देंगे, जिससे ये काली मिर्च अंदर तक लग जाए और घी में निकले नहीं।
देखिए, इस प्रकार आप बना सकते हैं तिकोना Mathri. इसी प्रकार हम दूसरी लोई भी बेल लेंगे। इस Mathri को मैं दूसरी तरीके से आपको बताऊंगी कि किस प्रकार आपको तिकोना Mathri बनानी है। इस ये कई परतों वाली Mathri बनेगी। यहाँ पर हमें इसको कट नहीं लगाना है, इसके फोल्ड करने हैं। एक फोल्ड किया हमने, इसी प्रकार दूसरा फोल्ड किया। देखिए यहाँ चार फोल्ड आ गए हैं। अब इसको इसी प्रकार काली मिर्च लगा देंगे हम। तीन काली मिर्च लगाएंगे और बेलन की सहायता से प्रेस कर देंगे। देखिए इस प्रकार आप बिना कट करे भी Mathri बना सकते हैं और काट कर भी Mathri बना सकते हैं। देखिए इस प्रकार मैंने दो तरीके से मठरियाँ बनाई हैं। आपको जैसी पसंद आए आप उसी तरीके से बना सकते हैं। ये मैंने दो फोल्ड वाली बनाई है, एक मैंने चार फोल्ड वाली मठरियाँ बनाई हैं। यहाँ मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है। अब कढ़ाई में हम ऑयल ऐड करते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाएगा, जब हम अपनी मठरियाँ फ्राई करेंगे। हम एक एक करके सारी मठरियाँ ऑयल में डाल देंगे। मठरियों को आपको लो मीडियम फ्लेम पर सेकना है। यदि आप तेज आंच पर सेकेंगे तो मठरियाँ अंदर से कच्ची रह जाएंगी, इतनी खस्ता और क्रिस्पी नहीं बनेंगी। इसीलिए आप इन मठरियों को लो मीडियम फ्लेम पर ही सेकें। देखिए मठरियाँ हमारी गोल्डन कलर की हो गई हैं, सिककर तैयार हो गई हैं। देखिए लेयर हमारी एक एक अलग अलग चमक रही है। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी प्रकार हम सारी मठरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए मठरियाँ एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी बनी है। यहाँ मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ, एकदम करारी मठरियाँ बनी है। चाय के साथ का एकदम खस्ता और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार है। ये मठरियाँ खाने में बहुत ही बढ़िया लगती हैं और इसे आप आराम से एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। एक बार आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, take care.